हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का jyotish urja में बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर से मैं आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर हाजिर हूँ। आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखें। हम सब लोग मोबाइल फ़ोन को यूज़ करते हैं और मोबाइल्स जो हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गए हैं। हर घर में हर इंसान के पास अलग-अलग मोबाइल होता है। पर क्या आप जानते हैं कि मोबाइल से आप अपने ग्रहों को भी ठीक कर सकते हैं? अब आप ये सुनकर हैरान मत होइए, क्योंकि ऐसा होता है। हर एक चीज़ जिसे हम यूज़ करते हैं वो किसी ना किसी ग्रह से रिलेट करती है। मोबाइल फ़ोन को शुक्र ग्रह का प्रतीक माना जाता है, क्योंकि शुक्र एक ऐसा ग्रह है, अगर ज्योतिष की दृष्टि से देखा जाए तो वो हमें लग्जरीज देता है। जिस चीज़ की हमें ज़रूरत है वो हमें शुक्र प्रदान करता है। शुक्र एक ऐसा ग्रह है कि अगर वो कुंडली में अच्छा है तो आपको हर तरह के भौतिक सुख मिलेंगे। आपको गाड़ी, बंगला, घर, सब चीज़ें जो आप चाहते हैं आपको जीवन में वो सब चीज़ें मिलेंगी। इसलिए शुक्र का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम यहाँ पर जानेंगे कि मोबाइल फ़ोन से हम अपने शुक्र को कैसे अच्छा कर सकते हैं। देखिए, मोबाइल फ़ोन आजकल बेसिक ज़रूरत है। हर किसी को मोबाइल फ़ोन की ज़रूरत होती है, क्योंकि बहुत सारे काम आजकल मोबाइल से होने लगे हैं। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, ना बिल भरने के लिए, ना बैंकिंग के लिए, ना पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए और ना ही खाना बनाने के लिए, क्योंकि आजकल यूट्यूब पर बहुत सारे खाना बनाने के ऐसे चैनल हैं जिन्हें आप देखें और रेसिपी बुक को पढ़ने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, वहीं पे आप उसकी रेसिपी देखकर खाना बना सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे यूज़ हैं जो हम मोबाइल से करने लगे हैं, इसलिए मोबाइल सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। इसीलिए मैंने सोचा कि मैं एक मोबाइल पर वीडियो बनाऊं ताकि जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो किस प्रकार आपके ग्रहों को ठीक कर सकती है, आप लोग ये जानें। चलिए जानते हैं कि किस प्रकार मोबाइल से आप अपने ग्रहों को ठीक कर सकते हैं। देखिए, ग्रहों को ठीक करने के लिए एक बेसिक नियम होता है ज्योतिष में जिसे हम फॉलो करते हैं। उसमें से एक नियम ये है कि हम जो भी अपना ग्रह खराब है उसे ठीक करने के लिए हम उसे खुश कर, करते हैं और खुशी तब मिलती है जब आप उस ग्रह को उसकी चीज़ जो है वो दान में देते हैं। या जैसे मैं इसको एग्जांपल से आपको बताती हूँ कि अगर किसी का सूर्य कमज़ोर है तो हम सूर्य को पिता मानते हैं। तो अगर आप अपने पिता को खुश रखेंगे, उनकी ज़रूरत को पूरा करेंगे, तो आपका जो सूर्य है वो ठीक हो जाएगा। इस प्रकार से अगर आप ग्रह के रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, अगर आप उन्हें खुश रखते हैं, उनका रिलेटेड दान करते हैं, तो ग्रह जो है वो ठीक हो जाता है।
तो चलिए पहला ग्रह हम सूर्य ही लेकर चलते हैं। अगर आपकी कुंडली में सूर्य अच्छा नहीं है तो आप अपने पिता को अगर मोबाइल फ़ोन देते हैं गिफ्ट में तो जो सूर्य है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, अपना जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा देना शुरू कर देगा और आपकी हेल्थ भी अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। इससे आपके पिता भी खुश हो जाएंगे और सूर्य से रिलेटेड जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं वो सब ठीक हो जाएंगी। नेक्स्ट हमारा प्लैनेट है चंद्रमा। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा कमज़ोर है, आपका मन कमज़ोर है, आपको किसी चीज़ से भय लगता है, आपके मन में किसी भी चीज़ को लेकर फियर रहता है कि मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, या आपका आपको डिप्रेशन रहता है, आपको टेंशन रहती है, तो आप अपनी माँ को, मौसी को, नानी को अगर मोबाइल फ़ोन गिफ्ट में देते हैं तो इससे आपकी ये सारी प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। देखिए, यहाँ पर आप हैरान हो रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, परंतु यहाँ हमारा जो मेन मतलब है मोबाइल गिफ्ट देने का वो ये है कि हम किस तरीके से अपने प्लेनेट को या उससे रिलेटेड जो भी हमारे रिश्ते हैं या हमारी चीज़ें हैं उन्हें हम खुश कैसे कर सकते हैं। बेसिक मतलब यही है कि हम अपना मोबाइल गिफ्ट देके अपने ग्रह को कैसे खुश करें। तो ये हमारा पर्पस जो है वो सॉल्व हो जाएगा मोबाइल गिफ्ट देने से। और जब ग्रह खुश हो जाता है तो वो अपना जो भी उसका प्रभाव है वो ठीक कर देता है। हमारा अगला जो ग्रह है वो है मंगल ग्रह। मंगल ग्रह को भाइयों से रिलेट किया जाता है। मंगल ग्रह को भाइयों का कारक ग्रह माना जाता है। इसलिए अगर आपकी कुंडली में मंगल खराब है या आपके साथ आपके भाइयों की नहीं बनती, उनके साथ आपके अच्छे रिश्ते नहीं हैं, तो आप अपने भाइयों को एक मोबाइल गिफ्ट दें। इससे आपके रिश्ते भी सुधरेंगे और साथ में आपका मंगल ग्रह भी ठीक होगा और आपका शुक्र ग्रह भी ठीक होगा। हमारा अगला जो ग्रह है वो है बुध ग्रह। बुध ग्रह को बहनों का कारक ग्रह माना जाता है और साथ में अगर हम कुंडली को देखें तो तीसरे घर से बुध को देखा जाता है और तीसरा घर ही हमारे संचार का घर है, कम्युनिकेशन का घर है। वहाँ से ही हम ये सारा जो भी कम्युनिकेशंस की जो भी चीज़ें हैं, जैसे मोबाइल भी हम कम्युनिकेशन के लिए ही यूज़ करते हैं, तो वो भी तीसरे घर से ली जाती हैं और बुध ग्रह से भी उन चीज़ों को रिलेट किया जाता है। इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा इसका इम्पॉर्टेंट रोल हो जाता है। अगर हम अपनी बहनों को मोबाइल फ़ोन गिफ्ट करते हैं तो इससे बुध भी ठीक होता है और शुक्र ग्रह भी ठीक होता है। अगला जो हमारा प्लेनेट है वो है गुरु ग्रह, जिसे जुपिटर बोला जाता है। गुरु ग्रह के कष्टों से मुक्ति के लिए अगर आप अपने किसी भी पंडित को, पुरोहित को या अपने किसी टीचर को अगर मोबाइल गिफ्ट करते हैं तो गुरु ठीक हो जाता है और अपने रिजल्ट्स बहुत अच्छे देने शुरू कर देता है। आजकल तो देखा गया है कि बच्चे बहुत ज़्यादा मोबाइल यूज़ करते हैं और कई बच्चे मोबाइल से पढ़ते भी हैं। काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो मोबाइल या नेट से मिल जाती हैं जो बच्चों के लिए ज़रूरी होती हैं। तो इसलिए अगर बच्चे अपने टीचर को मोबाइल गिफ्ट करते हैं तो उनका जो गुरु ग्रह है वो बहुत जल्दी ठीक हो जाता है।
उनका मन पढ़ाई में लगना शुरू हो जाता है। टीचर के साथ उनके रिलेशन बहुत अच्छे हो जाते हैं, जिससे उन्हें काफ़ी हेल्प मिल जाती है। अगला ग्रह है शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह को पत्नी और प्रेमिका का रूप माना जाता है। शुक्र ग्रह को मोबाइल भी माना जाता है। इसलिए अगर अपनी पत्नी या प्रेमिका को अगर आप मोबाइल गिफ्ट में देते हैं तो सोने पे सुहागा होने वाली बात है। शुक्र को आपने शुक्र गिफ्ट में दे दिया, इससे आपका शुक्र और भी बलवान हो जाएगा। आपको पैसों से रिलेटेड या मटेरियल गेन से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है वो सब सॉल्व हो जाएंगी और आपका शुक्र बहुत ही ज़्यादा प्रबल योग देने वाला ग्रह बन जाएगा। अगला ग्रह है शनि ग्रह। शनि जो है वो आपके नीचे जितने भी एम्प्लॉयज़ काम करते हैं उनका कारक ग्रह माना जाता है। जैसे लेबर हो गई या आपके घर में काम करने वाले लोग हो गए या घर के बाहर जो भी साफ़ सफाई कर्मचारी हैं वो सब शनि के अंडर आ जाते हैं। तो अगर आपका शनि कमज़ोर है तो आप अपने नीचे जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनमें से किसी को भी आप अगर मोबाइल गिफ्ट करते हैं तो उससे आपका शनि बहुत अच्छा हो जाता है। इससे वो लोग भी खुश हो जाते हैं और आपका शनि आपको अच्छा इफ़ेक्ट देना शुरू कर देता है। अगला ग्रह है राहु ग्रह। राहु को नीच प्लेनेट माना जाता है, उसे नीच ग्रह माना जाता है। जो भी स्वीपर आपके घर से कूड़ा करकट लेने आते हैं वो सब राहु के अंडर आते हैं। और जो सरकारी कर्मचारी होते हैं, जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, वो भी राहु के अंडर आते हैं। और अगर आप उन्हें रिश्वत में, वैसे रिश्वत लेना देना अच्छी बात नहीं है, पर राहु का जो रोल है वो इसी प्रकार का है। राहु अपना नीच जो इफ़ेक्ट वो दिखाएगा ही दिखाएगा। और अगर आपकी कुंडली में राहु ख़राब है तो आप किसी को पैसे देना चाहते हैं अपना कोई काम करवाने के लिए, तो आप उसे अपने किसी सरकारी कर्मचारी को मोबाइल गिफ्ट में दे दें तो आपका काम जल्दी होने के चांसेस बन जाते हैं। हमारा अगला जो ग्रह है वो है केतु ग्रह। केतु ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो आपकी सारी घर की जितनी भी पुरानी चीज़ें हैं वो केतु के अंडर आ जाती हैं। तो इसलिए अगर आप अपना पुराना मोबाइल फ़ोन किसी को गिफ्ट में देते हैं तो वो आपका केतु ग्रह जो है वो ठीक हो जाता है और आप उसके बदले में नया मोबाइल फ़ोन ले लें। परंतु जो पुराने मोबाइल हैं अगर आप उसको घर से निकाल के किसी को दान में दे देते हैं तो उससे आपका केतु काफ़ी हद तक ठीक हो जाता है। चलिए, ये थी नाइन प्लैनेट्स की बात कि अपने नौ ग्रहों को आप मोबाइल फ़ोन के ज़रिए किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं। देखिए, ये वीडियो उन लोगों के लिए थी जो लोग मोबाइल दान में दे सकते हैं, परंतु आप अपने नौ ग्रहों को और भी बहुत सारे उपाय हैं जिनसे ठीक कर सकते हैं, तो इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ मोबाइल फ़ोन को दान में देने से ही ग्रह ठीक नहीं होते, बहुत सारे और उपाय हैं जिनसे ग्रहों को ठीक किया जा सकता है। परंतु जो लोग मोबाइल देना चाहते हैं, ये उनके लिए था कि अगर वो अपने उन्हीं रिलेशंस में उन लोगों को देंगे जो भी ग्रह उनका कमज़ोर है, तो उनका ग्रह जो है वो ठीक हो जाएगा और अच्छे रिजल्ट देना शुरू कर देगा। चलिए दोस्तों, अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो और आप ऐसी ही वीडियोस और देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पर मैं आपको बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशंस जो ज्योतिष से रिलेटेड हैं, वास्तु से रिलेटेड हैं, न्यूमरोलॉजी से रिलेटेड हैं, वो देती रहती हूँ। साथ में इस चैनल में आपको बहुत सारी ऐसी और इन्फॉर्मेशंस मिल जाएंगी जो हमारे मंदिरों से रिलेटेड हैं। यहाँ पर मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट की है जिसमें सभी मंदिरों के हम मंदिरों की बात करेंगे कि इंडिया कौन-कौन से मंदिरों के लिए फ़ेमस है और क्यों है। तो अगर आप लोग ये सब वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।